Hello my dear friends, welcome to EON the art studio. And आज हम देखने वाले हैं कि lengha design के अंदर कौन से कौन से टाइप्स होते हैं, कितने टाइप्स हम लहंगा बनाते हैं और उसकी डिज़ाइन कैसे की जाती है। तो डिटेल में वीडियो रहेगा। आज तक अभी तक आपने यूट्यूब पर ये सारे कंटेंट नहीं देखे होंगे, उतना मैं डिटेल में बताने की कोशिश करूँगा। तो चलिए बिना वक्त जाए कि आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। First of all, lehanga choli के अंदर तीन टाइप होते हैं, मैं आपको बता दूं। पहला कि दामन डिज़ाइन, दूसरा होता है कली, सिंगल कली, वैसे आपकी छः सात कली मिक्स होके एक डिज़ाइन बनेगी और उसको स्टिच करके एक लहंगा बनाया जाएगा। और तीसरा होता है राउंड कली, जिसके अंदर सिर्फ एक या तो फिर दो कली के हिसाब से आपका पूरा लहंगा बनेगा और स्टिच की कॉस्टिंग उसके अंदर कम आ जाती है, फैब्रिक भी बहुत कम यूज़ होता है और इसीलिए जो बजट फ्रेंडली पार्टियां होती है वो ज़्यादातर राउंड चोली प्रेफर करती है। और उसके बाद होता है lengha design और कली डिज़ाइन थोड़ा कॉस्टली रहता है और उससे भी ज़्यादा कॉस्टली रहता है अपना दामन डिज़ाइन। तो ये तीन टाइप है, ये तीनों तीन टाइप हम आज डिटेल में देखने वाले हैं, तो बने रहेगा एंड तक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास ही ये दामन डिज़ाइन। दामन डिज़ाइन के अंदर क्या होता है, आपको दो साइड से रिपीट बिठाना रहेगा, लेफ्ट टू राइट, ठीक है। ये जो दो है उसके अंदर आपको कंपलसरी रिपीट बैठना ज़रूरी है, ठीक है। तो ये जो दो है उसके अंदर आपको रिपीट बिठाना है लेफ्ट टू राइट, ऊपर से लेकर नीचे तक ये पूरा का पूरा पन्ना रहेगा, या तो फिर आप रोल साइज कह सकते हैं। इसके अंदर जो घेर होता है उतना ये प्रिंट करते हैं और जितना घेर आपका रहेगा उतना प्रिंट करने के बाद उसको स्टिच में डाला जाता है। स्टिच के अंदर ये जो ऊपर वाली जो पोजीशन है उसको स्टिच करके बनाया जाता है और ये पूरा लहंगा नीचे के साथ फ्लेयर के साथ में आपका लहंगा तैयार होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपका है दामन, जिसके अंदर आपको लेफ्ट एंड राइट दोनों साइड पे रिपीट बिठाना पड़ेगा। जैसे आप ऑल ओवर के अंदर रिपीट बिठाते हैं सेम होता है आपका दामन डिज़ाइन। ये इतना हार्ड नहीं है, इसलिए इसमें हम ज़्यादा वक्त नहीं ज़ाया करेंगे। इसमें एक टॉपिक है कि अगर आपकी जो हाइट है वो मिनिमम लेंथ से थोड़ी कम है, मतलब कि आपको मिनिमम लेंथ चाहिए लहंगा की forty three, forty three inch, forty three के इंच से थोड़ा कम नाप है आपका रोल का साइज़ का, तो आप ऊपर से एक बेल्ट भी लगा सकते हैं, अलग से आप बेल्ट प्रिंट करवा के उसको स्टिच करके तैयार कर सकते हैं। तो ये आपका lengha design. उसके लिए आपको नीचे बॉर्डराइज वगैरह आपको अपनी डिज़ाइन के हिसाब से आपको बनाना रहेगा। नीचे की साइड अगर आप मोनोटोन रखना चाहते हैं तो नीचे से लाइट डार्क वगैरह भी आप कर सकते हैं बैकग्राउंड के अंदर। तो ये हो गया पहला टाइप आपका दामन डिज़ाइन। इसके अंदर ज़्यादा डिटेल में ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैं नहीं बता रहा हूँ। इसके और थोड़ी डिटेल में जानकारी आपको दे देता हूँ। इसके अंदर क्या होता है कि आप जैसे ऑल ओवर के अंदर एक साइड से लेकर यहाँ पर आप रिपीट बिठाते हैं, वैसे इसके अंदर आपको एक रिपीट चाहिए होता है, ठीक है। आ, ये हो गया आपका पहला टाइप। इसके अंदर भी आपके पास दूसरी डिज़ाइन मैं आपको बता देता हूँ। लहंगा के साथ में ही आप गाउन भी बना सकते हैं दामन के मदद से, और दामन की मदद से आप साड़ी भी बना सकते हैं, और दामन की मदद से आप ड्रेस भी बना सकते हैं, दामन की मदद से आप बहुत कुछ कर सकते हैं। तो ये पहला कॉन्सेप्ट था ईजी, तो मैंने आपको बता दिया।
चलिए अभी जंप करते हैं नेक्स्ट टाइप पे। ये भी आपका दामन डिज़ाइन है, ये भी सेम आपका दामन डिज़ाइन हो गया। इसकी मदद से आप इजीली गाउन, ड्रेस, साड़ी वगैरह सारी चीज़ बना सकते हैं। तो पहला टाइप यहाँ पर खत्म हुआ। अभी जंप करते हैं नेक्स्ट टाइप पे। ये आपको सीखने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और इसके ऊपर आप खास ध्यान दीजिएगा। ये जो डिज़ाइन होती है इसके अंदर आपको तीन नाप याद रखने होते हैं, मतलब तीन नाप के साथ में आपको काम करना रहता है। फर्स्ट यहाँ पर नेक का जो नाप होता है वो, दूसरा होता है नीचे का जो फ्लेयर होता है, मतलब आप उसको घेर भी बोल सकते हो, और तीसरा जो होता है वो है हाइट, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको सिर्फ ड्रॉ कर देता हूँ कि ये आपका हो गया हाइट, ये नीचे का हो गया आपका फ्लेयर, और ऊपर का जो हो गया वो आग, आ गया आपका कमर पट्टा, या तो फिर आप बेल्ट भी बोल सकते हैं, या तो फिर उसको आप कमर का नाप भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये तीन चीज़ आपको ध्यान में रखनी होती है, उसके बाद में आपकी कली बनेगी, ठीक है। आ, कली क्या होती है कि आपकी एक सिंगल डिज़ाइन होती है, आ, वैसे आपकी सिंगल सिंगल डिज़ाइन बन के उसको स्टिच करवा के एक पूरा लहंगा आपका बनेगा, ठीक है। तो वैसे आप पूरा एक लहंगा बना सकते हैं, जिसमें से हमें ये जो कली होती है, ये अपने पास ये कली जो है सेम वैसी ही कली है यहाँ पे। यहाँ पर आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक रिपीट मिलाना ज़रूरी होता है। कई बार क्या होता है कि मिरर कली बनाते हैं तो इसलिए कोई नहीं बनाता है रिपीट वगैरह, लेकिन अगर रिपीट के साथ में बना रहे हो तो ज़्यादा इजी रहेगा और स्टिच करने के बाद थोड़ी जो कट्स वगैरह है वो नहीं दिखेगी और डिज़ाइन का आपका लुक अच्छा आ जाएगा, ठीक है। जैसे आपको नेक्स्ट के ऊपर जाते हैं, आ, ये वाली, ठीक है। इसके अंदर क्या है कि एक पूरी कली बनाई गई है और यहाँ पर और यहाँ पर आपका रिपीट बिठाया गया है। कुछ कली में नहीं बिठाएंगे तो भी चलेगा, क्योंकि स्टिच होने के बाद भी थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत उसमें ऊपर नीचे रहता है। Embroidery की अगर कली है तो उसके अंदर एकदम कट टू कट डिज़ाइन रहती है। ये अपना Digital है तो Digital के अंदर क्या होता है कि इसको आपको यहाँ से यहाँ तक आपको रिपीट बिठाना रहता है और ये जो नाप होता है उसको कैसे सेट किया जाता है वो सारी चीज़ मैं आपको डिस्कस कर देता हूँ, तो आपको बनाते वक्त बहुत ही ईजी रहेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको चाहिए कमर का नाप और घेर का नाप, यानी कि फ्लेयर हो गया, और हाइट कितनी चाहिए वो चीज़। कली के अंदर एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है कि कितनी कली मिक्स होके आपकी जो पूरा लहंगा है वो बन रहा है, ठीक है। एक कली है, दो कली, तीन कली ऐसे यहाँ पर दिख रही है। तो वैसे आपकी छः कली से सात कली से स्टार्टअप होता है कि सात कली मिक्स होके एक डिज़ाइन बनता है, मतलब पूरा एक लहंगा बनता है। और अगर मैक्सिमम जोड़ने जाए तो आप बारह कली से पंद्रह कली तक भी बना सकते हैं, लेकिन वहाँ पर स्टिच का कॉस्टिंग बढ़ जाएगा, क्योंकि अगर हम एक कली को स्टिच करेंगे और बारह कली को स्टिच करेंगे तो उसमें स्टिचिंग का कॉस्टिंग बढ़ता जाता है। तो इसलिए कली जितनी कम रहेगी उतना कम कॉस्टिंग में आपका लहंगा रेडी होगा। और इतनी कली मोटी और आपको बड़ी कली भी बना सकते हैं आप, और जितनी छोटी कली होगी उतनी कली आपकी ज़्यादा इसमें यूज़ होगी एक लहंगे के अंदर, ठीक है। तो ये जो कली होती है उसका नाप कैसे लिया जाता है, उसको कैसे सेट किया जाता है, वो मैं आपको बता देता हूँ। सपोज कि पहले पार्टी को पूछ लीजिए आपको छः कली में चाहिए या तो फिर बारह कली में चाहिए, एक्स वाई जेड, ठीक है। अभी हम देखते हैं कि यहाँ पर थर्टी एट इंचज़ का आपकी जो है वो कमर का नाप है, ठीक है। और आप समझ लीजिए कि आपका जो नीचे का फ्लेयर है वो मीटर के अंदर रहेगा। जैसे आप तीन मीटर समझ लीजिए, दो मीटर, ढाई मीटर या तो तीन पॉइंट पाँच मीटर एक्स वाई जेड। तो ये तीन मीटर नाप है, ये इंचेस के अंदर है, ये मीटर के अंदर है, ठीक है, ये याद रखिएगा। तो जो फ्लेयर होता है उसके अंदर मीटर रहता है, जो कमर रहता है उसको इंच के अंदर आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो थर्टी एट इंचेस, फोर्टी इंचेस वगैरह आप पार्टी को पूछ के रख सकते हैं। तो ये दो नाप मिल गए आपको। अभी हाइट आपकी कितनी चाहिए, सपोज के आपको 44 की हाइट चाहिए, ठीक है। ये तीन चीज़ आपको मिल गई। और कितनी कली आपकी इसके अंदर यूज़ होगी एक लहंगे के अंदर, एक लहंगा बनाते वक्त आप कि, कितनी कली यूज़ करने वाले, वो चीज़ पार्टी को ज़रूर पूछ लीजिएगा, वरना डिज़ाइन सही से नहीं बैठेगी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम सेवन कली या तो फिर सिक्स कली बिठाने के लिए ट्राई करें, ठीक है। तो छः कली के अंदर हमें क्या करना है, पहले थर्टी एट को डिवाइड करना है छः से, बाद में हमको तीन मीटर को इंच के अंदर कन्वर्ट करना है और उसको डिवाइड करना है छः से, ठीक है। तो आपको प्रॉपर एक कली का नाप मिल जाएगा, क्योंकि छः कली मिल के आपका थर्टी एट इंचेस का कमर बनने वाला है। छः कली मिक्स होके आपका तीन मीटर का फ्लायर यानी कि घेर बनने वाला है। हाइट तो हमारे पास सिर्फ एक ही है, हाइट के अंदर कोई कट आउट या तो फिर बेल्ट वगैरह नहीं है। अगर बेल्ट वगैरह होगा तो आपको उसका नाप भी अलग से लेना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास समझ लीजिए थर्टी एट इंचेस का आपको नाप चाहिए और तीन मीटर का घेर चाहिए। तो पहले हम इसको ऊपर की साइड से यहाँ से लेके यहाँ तक कितना नाप रहेगा वो हम देख लेते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल कैल्सी हम ओपन कर लेंगे। कैल्सी के अंदर 38 डिवाइडेड बाई 6 यानी कि आपका आ गया 6.33 इंचेस। तो ये जो आपका ऊपर का पार्ट है ये आपका रहेगा six point six point thirty three inches, ठीक है। और इसको हम बना के देखेंगे कि इसका जो साइज चार्ट है वो कैसा रहेगा। पूरी कली तो हम ये वीडियो के अंदर नहीं बना सकते, थोड़ा लेंदी हो जाएगा वीडियो। तो हम इसको कले का जो साइज चार्ट है तो फिर उसको आप फर्मा भी बोल सकते हैं, वो हम बना के देख लेंगे। नेक्स्ट है आपके पास तीन मीटर फ्लेयर का साइज। तो तीन मीटर को हम कन्वर्ट करेंगे इंचेस के अंदर। तो तीन मीटर को हम पहले इंचेस के अंदर कन्वर्ट करेंगे, तो तीन into thirty nine point thirty seven ये हो गया पर मीटर नाप। Thirty nine point thirty seven inches पे एक मीटर होता है, तो मुझे टोटल तीन मीटर में कितने इंचेस चाहिए वो उसका नाप लेने के लिए मुझे इंटू करना पड़ेगा। जैसे मैंने इंटू कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया, तो आपके पास one one eight point one one का घेर आ गया, मतलब पूरा फ्लेयर आ गया। तो ये जो फ्लेयर है उसको मैं डिवाइड करूंगा छः कले के साथ में, तो आपके पास आ गया उन्नीस point sixty eight, one nine nineteen point sixty eight. तो यहाँ पर मैं लिख, लिख रहा हूँ नाइनटीन पॉइंट सिक्सटी एट। सॉरी आज मेरे पास माउस पैड नहीं है तो इसलिए मैं माउस से ड्रॉ कर रहा हूँ। ओके, तो nine sixty nine point six इंचेस का आपका नीचे का नाप मिल गया और ऊपर का नाप मिल गया आपका 6.33 इंचेस। हाइट आपका 44 इंचेस का है। ये हमें नाप कैसे मिला मैं एक बार और आपको रिवीजन करवा रहा हूँ। थर्टी एट इंचेस को हमने कली के साथ डिवाइड किया, कली हमारी छः थी, अगर सात है तो सात के साथ डिवाइड कीजिए तो आपको ऊपर का नाप मिल जाएगा। नीचे जो अपने पास फ्लेयर है यानी कि जो घेर है उसको हम पहले मीटर में से इंच में कन्वर्ट करेंगे, बाद में हम क्या करेंगे उसको डिवाइडेड बाय सिक्स यानी कि हमारे पास छः कली है तो छः कली के साथ डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो आपके पास फ्लेयर का भी नाप मिल गया और ऊपर का भी नाप मिल गया। अभी हम क्या करेंगे, न्यू पेज लेंगे। न्यू पेज के अंदर हम विड्थ यानी कि ये जो विड्थ है यहाँ से लेकर यहाँ तक वो कितनी रखनी चाहिए, तो 19.68, हाइट हमारी रहेगी 44 इंच और जो ऊपर का नाप है वो भी हम नहीं ले रहे हैं, वो हम पेज लेने के बाद सेटअप करेंगे। तो हमने अभी पेज बना लिया है। कंट्रोल शिफ्ट एन यानी कि न्यू लेयर मैंने ले ली है। ये मेरी मेथड है, आप अपनी मेथड से भी यूज़ कर सकते हैं। मुझे ये मेथड ज़्यादा ईजी लगती है। पहले मैं क्या करता हूँ कि इसे विड्थ और हाइट में नाप लेके नया लेयर लेके उसको फिल कर देता हूँ। कोई भी कलर एक्स वाई जेड आप कोई भी कलर फिल करवा सकते हैं। बाद में आपको क्या करना है, simply alter V and E यानी कि रूरल गाइड आपके पास आएगी। 50% पे मैं वर्टिकल रूरल गाइड लूँगा तो आपके पास वर्टिकल रूरल गाइड आ गया, ताकि क्या इसका जो सेंटर पॉइंट है वो आपको पता चलेगा। तो इसलिए मैं पहले क्या करता हूँ, न्यू लेयर लेने के बाद डायरेक्ट नया रूरल गाइड ले रहा हूँ। आप अपने हिसाब से भी बना सकते हैं, अलग-अलग बहुत सारी मेथड है, हम फ्यूचर में उसको अलग वीडियो के अंदर ज़रूर से डिस्क्राइब करेंगे। अभी हमारे पास सेंटर पॉइंट पे एक वर्टिकल लाइन आ गई है। अभी हम क्या करेंगे, वापस अपने लहंगा के अंदर जाएंगे, जहाँ पर आपके पास जो ऊपर का जो नाप था, हाँ वो हमें चाहिए। तो यहाँ पर 6.33 इंचेस आपके पास नाप है। तो अभी हम वापस पेज के अंदर आ जाएंगे और 6.33 इंचेस मुझे यहाँ पर टोटल चाहिए। समझ लीजिए मुझे यहाँ से लेकर यहाँ तक 6.33 इंचेस चाहिए। तो मुझे क्या करना है, पहले डिवाइड कर देना है 6.33 डिवाइडेड बाई 2, क्योंकि आधा लेफ्ट साइड आएगा और आधा नाप आएगा राइट साइड। तो यहाँ पर मुझे मिल गया 3.1 इंचेस। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, मार्केट टूल लेंगे, सिंपल 3.1 इंचेस पे हम यहाँ पर रोक देंगे। अंदाजे से भी ले सकते हैं, अगर आप फिक्स साइज़ लेना चाहते हैं तो फिक्स साइज़ भी ले सकते हैं। यहाँ पर एक और रूरल गाइड रख देना है। अगर आपके पास रूरल गाइड शो नहीं कर रहा है तो कंट्रोल आर प्रेस करके ला सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर रूरल गाइड रख दिया, उसको मैं हटा रहा हूँ और जो ड्रॉ किया था उसको भी मैं हटा रहा हूँ। तो आपके पास बस इतना चीज़ आपको पहले करना है सिंपल। पहले मैंने क्या किया, एक नई लेयर पे कलर फिल कर दिया। पहले उससे पहले मैंने साइज़ ए ले लिया, जो भी साइज़ मुझे हाइट और विथ में चाहिए था। बाद में मैंने उसको कलर फिल करवा दिया नई लेयर के अंदर। बीच में सेंटर पॉइंट पे 50% पे रूरल गाइड रख दिया। रूरल गाइड रखने के बाद मैंने क्या कर दिया, उसको डिवाइड करने के बाद ऊपर का जो नाप है उसको डिवाइड करने के बाद एक और सेंटर से लेकर लेफ्ट साइड या तो फिर राइट साइड आप कोई भी एक रूरल गाइड रख सकते हैं। अभी हम क्या करेंगे, जो लेयर कलर फिल है उसको हम कंट्रोल टी करेंगे, यानी कि हो गया ट्रांसफॉर्म, और राइट क्लिक करके हम प्रोस्पेक्टिव के ऊपर क्लिक करेंगे और जो अपने पास लेफ्ट साइड है उसको हम लाने के लिए रूरल गाइड है हमारी जहाँ पर रखी हुई, वहाँ पर हम ला के उसको एग्जैक्ट परफेक्ट करके एंटर प्रेस कर देंगे। तो आपका ये हो गया कली का नाप। अकॉर्डिंग पार्टी, अकॉर्डिंग डिज़ाइन, हर एक साइज़ चेंज होती रहती है कली के अंदर। यही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हर एक कली के साथ में आप अपनी डिज़ाइन परफेक्शन के साथ में बना पाए, ठीक है। तो ये हो गया आपका कली का नाप। सर इसके अंदर रिपीट कैसे बैठाया जा सकता है उसका आपके पास थोड़ा आपको डाउट रहेगा, तो उसको मैं आपको दो से तीन टाइप, दो टाइप अभी मैं बता रहा हूँ, वीडियो लेंदी ना हो जाए इसके लिए। सिंपल हमें क्या करना है, पहले हम बॉर्डर का ज़रूरत पड़ेगा आपको, तो मैं यहाँ पर यांडेक्स ओपन कर रहा हूँ और यांडेक्स ओपन करने के बाद सिंपली इमेज के अंदर जाएंगे, यहाँ पर हम लिख लेंगे। अभी समझ लीजिए कि मैं कुछ कोई बॉर्डर यहाँ से डाउनलोड कर रहा हूँ। डाउनलोड करने के बाद उसको सेव इमेज एज कर दीजिए, यहाँ पर लेके आइए, ठीक है। जो बॉर्डर है उसको हम क्या करेंगे, पहले कितने इंचेस की हमें बॉर्डर चाहिए वो एक डिफाइन कर लीजिएगा। जो नीचे का जो बॉर्डर है वो हाइट के अंदर दिखाएगा आपको 2.1 इंचेस वगैरह आपको दिखाएगा। आप अपने हिसाब से जितनी भी रखनी है उतनी रख लीजिए। बाद में क्या करना है, इसका एक रिपीट काट लीजिए। एक रिपीट आपके पास होना ज़रूरी है बॉर्डर के अंदर वगैरह। मैं अभी अंदाजे से यहाँ से कोई रिपीट ले रहा हूँ। ओके, रिपीट लेने के बाद उसको मैं डुप्लीकेट कर रहा हूँ और जो मेरा ओरिजिनल लेयर था उसको मैं डिलीट कर रहा हूँ। तो अपने पास सिर्फ स्मार्ट लेयर के अलावा जो नॉर्मल लेयर है वो वही रहेगी, बाकी जो स्मार्ट लेयर थी वो डिलीट हो गई। बाद में इसका डुप्लीकेट करके इसको मैं हॉरिजॉन्टल कर रहा हूँ। आप पहले रिपीट बिठा लीजिएगा, बाद में करिएगा, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो इसलिए मैं ये यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। अब ये जो बीच वाली रूरल गाइड है वही काम की है और कोई काम की नहीं है, तो उसको मैं हटा रहा हूँ। उसको डुप्लीकेट करके वापस से यहाँ पर मैं रख रहा हूँ। सिंपल आपको उसको मर्ज करते जाना है और कॉपी रखते जाना है। बाद में इसको आप पूरे में फिल करवा सकते हैं, या तो फिर कॉपी रख के या तो फिर इसको बड़ा करके। अभी क्या करना है मुझे कि नीचे वाली जो लेयर है उसको मैं सेलेक्ट करूंगा, कंट्रोल प्रेस करके बीच में यहाँ पर क्लिक करूंगा, तो जैसे क्लिक करूंगा तो सिलेक्शन आ गया मुझे नीचे की लेयर का, ठीक है। और ये जो ऊपर की लेयर है वो हमारी है लेस बॉर्डर वाले। तो हमने क्या किया कि कंट्रोल शिफ्ट और आई प्रेस किया, यानी कि इन्वर्ट सिलेक्शन हो गया, उसको डिलीट कर दिया। आप अगर ऐसे नहीं करना चाहते इन्वर्ट करके तो इसको कंट्रोल जे प्रेस करके नीचे की जो लेयर है उसको आप डिलीट भी कर सकते हैं, ठीक है। आ, आपकी मर्जी, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, अलग-अलग बहुत सारे मेथड होती है। कंट्रोल जे प्रेस करना है और कंट्रोल टी प्रेस करना है, वापस हम इसको हॉरिजॉन्टल बिठा देंगे। तो ये एक हो गया कि क्रॉस में आपका एक रिपीट सेट हो गया। अगर आपको ऐसा नहीं करना है तो दूसरा मैं आपको बता दे रहा हूँ, आपको डुप्लीकेट करके पहले उसको सेट कर देना है पूरे के अंदर। जैसे आपका जो डिज़ाइन है वो पूरा एक रिपीट के साथ में आपका हो जाए तो आपको क्या करना है, उसको थोड़ा राइट क्लिक करना है, प्रोस्पेक्टिव के पास जाना है और उसको यहाँ से बड़ा कर देना है। यहाँ पर एक चीज़ याद रखिएगा कि सेंटर पॉइंट सेट होना चाहिए, तो दोनों साइड से सही सेट होगा और इसको यहाँ पर सेट कर देंगे। तो प्रोस्पेक्टिव से भी आप कर सकते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है पार्टी को जो फ्लावर होता है उसका शेप नहीं बिगाड़ना होता है, इससे ना थोड़ा बहुत शेप आपका बिगड़ने का चांसेस रहेगा। तो यहाँ पर पार्टी को अगर ऐसा कोई इश्यू है तो आप जो पहले वाले मेथड है उसका यूज़ कर सकते हैं। अगर पार्टी को कुछ शेप वगैरह बिगड़ने का कोई इशू नहीं है तो आप ये मेथड भी यूज़ कर सकते हैं प्रोस्पेक्टिव ट्रांसफॉर्म से। इसको मैं डिलीट कर रहा हूँ। अभी आपको फ्लावर सेट कैसे होता है वो मैं इसी वीडियो के अंदर बता रहा हूँ। फ्लावर पीएनजी, जैसे मैंने फ्लावर ले लिया, कोई भी पीएनजी फ्लावर अभी मैं उठा रहा हूँ। आपको ध्यान से जो कॉपी वर्क है उसके ऊपर ध्यान रखना है, या तो फिर क्रिएशन कर रहे हैं तो क्रिएशन के अंदर कैसे फ्लावर यूज़ करने हैं वो सारी चीज़ देख के आप यूज़ करिएगा, ठीक है। इसका मैं फ्लावर का यहाँ पर एक ले लिया मैंने पीएनजी, और इसका मैं बैकग्राउंड वगैरह फटाफट से रिमूव कर रहा हूँ। ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा हूँ क्योंकि मैं इसमें फ्लावर क्लीनिंग वगैरह नहीं बता रहा हूँ, आपको जो रिपीट होता है वो कैसे बैठता है वो सारी चीज़ बता रहा हूँ इसलिए, ठीक है। इसको मैंने डिलीट किया। सपोज़ कि ये आपका फ्लावर है, मुझे इसको रिपीट के साथ में बिठाना है, तो इसको मैं कहाँ से कैसे बिठा सकता हूँ। तो सेम इसको भी क्या करना है, कहीं पे भी आप प्लेस करना चाहो वहाँ पर प्लेस कर दीजिए। बाद में जहाँ पर भी बॉर्डर आ रही है तो वहाँ पर जो फ्लावर आपने रखा है उसको पहले क्या करिए कि नीचे की जो लेयर है उसको सिलेक्शन दे दीजिए। ये जो लेयर है उसको कंट्रोल प्रेस करके सिलेक्शन दे दीजिए। बाद में आपको क्या करना है, जो आपका फ्लावर है उसको सिलेक्ट कीजिए। इसको आप क्या कीजिए, control shift and J press कीजिए ताकि जो आपका लेयर है उसके साथ उसकी जो कट होके नई लेयर में आपके पास वो बन के आ जाए, ठीक है। और जैसे आपके पास ये लेयर आ रही है उसको आपको यहाँ पर रखना है। जैसे आपने यहाँ पर रख दिया, बाद में कंट्रोल टी प्रेस करना है, यानी कि ट्रांसफॉर्म। ये जो सेंटर पॉइंट है वो सेंटर पॉइंट को आपको क्या करना है, उठा के यहाँ पे रख देना है। तो आपका जो है वो एकदम परफेक्शन के साथ में ट्रांसफॉर्म होगा। अगर आपको आपके पास ये पिवट पॉइंट नहीं दिखा रहा है तो फिर सेंटर पॉइंट जो है वो नहीं दिखा रहा है, तो आपको सिंपल क्या करना है, यहाँ पर जाके ये जो ऑप्शन है उसको चेक कर देना है, तो आपका जो है वो सेंटर पॉइंट आपको दिख जाएगा, ठीक है। बाद में हम क्या करेंगे, इसको उठा के यहाँ पर रख रहे हैं और सिंपल हम इसको ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं, तो ये आपका परफेक्ट ट्रांसफॉर्म के साथ में फ्लावर यहाँ से यहाँ बैठ जाएगा, ठीक है। तो एक ये मेथड है, एक आपका बॉर्डर वाला मेथड है, तो वैसे आप कट करके आपका बना सकते हैं कली। तो कली के अंदर आज हमने देखा कि साइज़ कैसे सेट किया जाता है, हाइट उसकी कैसे रखी जाती है, कमर कैसे नाप लिया जाता है, कट आउट से रिपीट पैटर्न कैसे सेट किया जाता है कली के अंदर। और आज ही के वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कि राउंड चोली कैसे सेट किया जाता है। तो चलिए देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है राउंड चोली।
चोली। राउंड चोली के अंदर क्या होता है कि पूरा का पूरा जो घेर होता है वो ऐसे नीचे की साइड रहेगा और जो कमर है वो अपना ऊपर की साइड रहेगा, ठीक है। तो आप यहाँ से यहाँ तक आप कमर समझ लीजिए और यहाँ से ये जो चीज़ है उसको आप घेर समझ लीजिए, ठीक है। ये डिज़ाइन तो बनाना इजी है, लेकिन उसको पहले फर्मा कैसे सेट किया जाए वो सबसे बड़ा क्वेश्चन रहता है स्टूडेंट्स को। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसमें आप दो चीज़ को आप मतलब कंट्रोल कर सकते हैं। तीसरा नाप जो है वो ऑटोमेटिकली ही आएगा, उसको आपको एडजस्ट करेंगे तो बाद में वापस से दूसरे नाप बिगड़ जाएंगे, ठीक है। जैसे आप कमर का नाप है उसको एडजस्ट करना चाहेंगे तो कमर का नाप और हाइट वो तो एडजस्ट हो सकती है, लेकिन घेर है जो फ्लेयर है वो बाय डिफ़ॉल्ट ऑटोमेटिक ही आएगा, ठीक है। उसको हम डिटेल में देखते हैं। आ, पहले तो इसकी हाइट कितनी रखनी है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक उसकी हाइट नहीं दिखाई जाती है। आप यहाँ से लेकर यहाँ तक आप उसकी हाइट आप देख सकते हैं कि ये जो यहाँ ऊपर कमर से लेकर नीचे तक की जो हाइट है वो यहाँ से लेकर यहाँ तक की हाइट आएगी, ठीक है। आ, अगर आपको कमर का नाप डिफाइन करना है तो इसके अंदर आप ऐसे ही डिफाइन नहीं कर सकते। समझ लीजिए मैंने यहाँ से यहाँ तक माप लिया है, ठीक है। ये जो नाप है वो परफेक्ट नाप नहीं है, वो हाइट और विड्थ के अंदर नाप है। समझ लीजिए मेरे पास राउंड है, ये जो हाइट और विड्थ दिखा रहा है आपके पास, ये जो लेफ्ट साइड से लेकर राइट साइड तक का नाप है और जो हाइट है वो ऊपर से लेकर नीचे तक का नाप है। विड्थ यहाँ से यहाँ और हाइट यहाँ से यहाँ। लेकिन जब ये प्रिंट होके स्टिच होके जब वो मॉडल पहनेगी तब यहाँ पर क्या होगा कि ये जो है वो कमर यहाँ से लेकर ऐसे राउंड शेप के अंदर आपके पास मिलेगा। तो हमें जो राउंड का शेप जो नापना है वो फोटोशॉप के अंदर हम नाप नहीं सकते। तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है कि उसका नाप कैसे लिया जाए। तो उसके लिए आपको सिंपल क्या करना है, गूगल क्रोम के अंदर जाना है और यहाँ पर लिखना है टू पाई आर, ठीक है। जैसे आप टू पाई आर लिखेंगे तो बहुत सारी वेबसाइट आ जाएंगे। आ, मेरी जो फेवरेट वेबसाइट है उसका नाम है मैथ्स फन, ठीक है। मैं ज़्यादातर इसके अंदर बनाता हूँ। क्या होता है कि इसमें थोड़ा समझाना भी ईजी रहता है और समझना भी थोड़ा ईजी रहता है। पार्टी को अगर समझाना चाहे तो हम उसको भी बता सकते हैं। यहाँ पर क्या होता है कि ये जो राउंड का नाप है वो ब्लू लाइन में दिखाया गया है और यहाँ पर ऊपर की साइड है। ये सारी चीज़ मैथ्स के रिलेटेड है, मैथ्स के साथ अटैच है, लेकिन हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाने वाले हैं। आई होप कि आपको ईजिली ये चीज़ समझ में आ जाए, ठीक है। और अगर हम विड्थ देखने जाए तो यहाँ पर ब्लैक कलर का जो एरो है वो और ये जो एक नंबर लिखा है वो हमारा विड्थ शो कर रहा है। विड्थ और हाइट इसके अंदर सेम रख सकते हैं, इसमें ओवल शेप नहीं आ सकता, इसमें सिर्फ राउंड शेप ही आएगा। तो अभी हम क्या कर रहे हैं कि समझ लीजिए कि मुझे जो राउंड का नाप है, मतलब हमारा कमर का नाप, और जो विड्थ है वो हमारा फोटोशॉप के अंदर आ, जो मर्की टूल है उसका नाप है, ठीक है। इसको इतना याद रखिएगा, आप इसको ऐसे समझ सकते हैं। अगर मुझे कमर जो होता है हमारा वो 40 इंच का चाहिए तो मुझे यहाँ पर 12 इंच का सर्कल रखना पड़ेगा।
अगर मुझे कमर जो है वो किड्स के लिए चाहिए, यानी कि 18 इंच का चाहिए, तो यहाँ पर मुझे सिर्फ सर्कल 5 इंच का ही ड्रॉ करना पड़ेगा। तो पूरा सर्कल अगर मिला के आप देखेंगे तो आपका पूरा एक 18 इंच का कमर तैयार होगा। 5 इंच का सर्कल बनाना है तो आपका 18 इंच का कमर होगा, ठीक है। तो वैसे आप यहाँ पर घेर का नाप भी ले सकते हैं। इसमें आप आ, मीटर के अंदर नाप मत ले, लेना क्योंकि इसमें आप कंफ्यूज हो जाएंगे, तो इसको पहले इंचेस के अंदर कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। जैसे समझ लीजिए मैं यहाँ वापस कैल्सी ओपन कर रहा हूँ। कैल्सी के अंदर हमारे पास समझ लीजिए साढ़े तीन मीटर का घेर चाहिए मुझे, तो साढ़े तीन इंटू हम यहाँ करेंगे thirty nine point thirty seven inches, तो यहाँ पर आ गया one thirty seven point seventy nine. तो ये जो अंक है वो हमें यहाँ पर लिखना है, तो हमें पता चलेगा कि फोटोशॉप के अंदर हम कितनी विड्थ और कितनी हाइट वाला ये जो राउंड है वो ले, ठीक है। तो one thirty seven point seven, one thirty seven point seven inches का मुझे सर्कल चाहिए, मतलब अपना कमर चाहिए। तो यहाँ पर मुझे विड्थ और हाइट 43 बाई 43 इंचेस का रखना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर आप घेर देखने जाएंगे तो कमर है वो मैच नहीं होगा, और कमर अगर देखने जाएंगे तो आपका घेर यानी कि फ्लेयर आपका मैच नहीं होगा। तो आप कोई भी दो चीज़ को कवर अप कर सकते हैं, या तो फिर कोई भी दो चीज़ का आप प्रॉपर नाप ले सकते हैं, जैसे आपकी हाइट और कमर हो गया, या तो फिर हाइट और आपका नीचे का फ्लेयर हो गया। फ्लेयर इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहता है, जितना भी आपको बड़ा मिल जाए उतना अच्छा है। तो इसलिए ज़्यादातर डिज़ाइनर और ज़्यादातर पार्टियाँ क्या करती है कि आपकी जो कमर का नाप है उसको कंट्रोल कर लेती है, क्योंकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। तो इसलिए तो अभी हम उसका पूरा फर्मा बना के खुद से देखेंगे कि वो कैसे बनता है। अभी हम क्या कर रहे हैं कि आ, कोई भी अंदाजे से पेज ले रहे हैं, जैसे फिफ्टी बाई फिफ्टी इंचज़ का। तो यहाँ पर आपके पास एक पेज आ गया। मैं क्या कर रहा हूँ, एक सर्कल ले रहा हूँ। सर्कल के अंदर मेरा फिक्स नाप है, ठीक है, फिक्स साइज़। मुझे 40 इंच की कमर चाहिए, ठीक है, 40 इंच का पूरा राउंड चाहिए। तो मैं यहाँ पे आके 40 इंच लिख रहा हूँ। तो यहाँ पर आएगा आपका 12.73 इंचेस। तो यहाँ पर मैं फिक्स 12.73 इंचेस और 12.73 इंचेस का नाप ले रहा हूँ। सर्कल बना दिया, अल्टर एस एन टी, यानी कि सिलेक्शन को ट्रांसफॉर्म करेंगे और यहाँ पर रख देंगे। कहीं पे भी आप सेंटर पे रख सकते हो, ज़्यादा ईजी रहेगा। अल्टर ई एस यानी कि आपका स्ट्रोक आ गया, यहाँ पर मैं स्ट्रोक दे रहा हूँ ताकि हमारे पास रेफरेंस के लिए एक लाइन बची रहे, ठीक है। तो ये आपके पास हो गया कमर का नाप। यहाँ से लेकर यहाँ तक आपका जो आ, सर्कल है वो है एक्चुअल में 12 इंचेस का, लेकिन ये जो कमर है वो आपकी आएगी 20 इंच की, क्योंकि मैंने 40 इंच का पूरा सर्कल रखा था, उसको हाफ कर दिया है, ठीक है। यहाँ से अभी मैं मर्की टूल को रेक्टेंगुलर मर्की टूल में लूँगा और फिर यहाँ से उसकी हाइट नापूंगा कि उसकी हाइट मुझे कितनी चाहिए, पार्टी को उसकी हाइट कितनी इसके अंदर रखनी है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर 35 इंचेस रख रहा हूँ, मुझे चाहिए 43 इंचेस की हाइट, लेकिन मैं यहाँ पर 35 क्यों रख रहा हूँ उसका भी हम लॉजिक देखेंगे, क्योंकि मुझे बेल्ट चाहिए, ठीक है। तो अभी मैं 35, आप उसको लिख के फिक्स नाप के साथ भी ले सकते हैं, मैं अंदाजे से अभी ले रहा हूँ। और यहाँ पर हम क्या कर देंगे कि एक रूरल गाइड रख देंगे। अभी हम टोटल यहाँ से लेकर यहाँ तक का नाप देखेंगे कि 41 इंचेस का हमारा कपड़ा जा रहा है। फोर्टी थ्री इंचेस के पन्ने के अंदर हम बना रहे हैं तो हम यहाँ से लेकर यहाँ तक 43 इंच भी रख सकते हैं, ठीक है। आ, अभी हम यहाँ पर 41 इंचेस का हमारे पास है तो यहाँ यहाँ तक अपने पास पेज है, या तो फिर आप देख सकते हैं कि यहाँ तक जो है आ, हमारे पास पन्ना है, उसके बाहर हम नहीं जा सकते क्योंकि उसके बाहर हमारे पास कपड़ा बचा ही नहीं है। ये हमारा किलोमीटर है और यहाँ आप कितना भी बढ़ा सकते हैं, लेकिन ये हमारा पन्ना है तो यहाँ पर हम डिज़ाइन बढ़ा भी नहीं सकते और पेज भी हम बड़ा नहीं कर सकते। तो अभी आपको क्या करना है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक हमने उसकी हाइट रख दी है 35 इंचेस की। आ, ये लहंगा जब बन के आएगा तो अप्रॉक्स 35 इंच के साथ आपके पास यहाँ पर नाप मिलेगा, ठीक है। तो 35, लेकिन अभी हमें बाहर का पूरा सर्कल चाहिए तो हम यहाँ से लेकर सेंटर से लेकर नीचे तक हम नापेंगे। तो 41.44 आ रहा है, तो उसका मुझे दो गुना करना पड़ेगा क्योंकि मुझे आधा सर्कल ही चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम वापस कैल्सी में जाएंगे, 41.44 इंटू टू, तो आपके पास आएगा 82.88। तो इतना आपका पूरा सर्कल रहेगा, लेकिन इसमें से हम आधा काट लेंगे, ठीक है। जिसे हमने कमर का नाप काटा है वैसे ही सेम 82.88 इंचेस का मुझे फिक्स चाहिए सर्कल। यहाँ पर हम लिख देंगे 88 इंटू 88, ठीक है ना। आप अंदाजे से भी ले रहा हूँ मैं, आप अपने हिसाब से फिक्स एक्यूरेट लीजिएगा ताकि डिज़ाइन आपका परफेक्ट बने। यहाँ पर मैंने सर्कल लेके उसको मैंने सेंटर पे मुझे रखना है, तो अल्टर एस टी यानी कि सेंटर पॉइंट ट्रांसफॉर्म सिलेक्शन, इसको मैं सेंटर पॉइंट में रखने के बाद पेज यहाँ पर कैनवास साइज है उसको मैं बढ़ा रहा हूँ। तो यहाँ पर आप इसको नाप रखने के बाद उसको सेंटर पॉइंट पे मिला लीजिए। अभी भी मेरा पेज थोड़ा कम पड़ रहा है तो उसको मैं थोड़ा बड़ा कर रहा हूँ, 90 बाई 90 का, ठीक है। आ, इसको यहाँ पर रखने के बाद अल्टर ई एस यानी कि स्ट्रोक 10 पिक्सल का मैंने स्ट्रोक रख दिया है और ये जो ऊपर का पार्ट है एक्स्ट्रा उसको हम क्रॉप कर लेंगे, ठीक है। इसको सिलेक्शन करने के बाद अल्टर I P यानी कि वो कट हो गया है, मतलब इतना बाहर का जो है वो डिलीट हो गया। तो ऐसे आपका आधा कली मिला है। इसको आप क्या करेंगे, कैनवास साइज को दो गुना कर देंगे इंचेस के अंदर, टू परसेंट, टू हंड्रेड परसेंट। ये आपका आधा कली हो गया। इसको डुप्लीकेट करके यहाँ पे रखेंगे और इसको वर्टिकल दे देंगे, ठीक है। थोड़ा नज़दीक आएंगे थोड़ा, ताकि यहाँ से प्रॉपर कट हो सके, ठीक है। सिंपल हमें क्या करना है, यहाँ से कमर का बेल्ट डाल देना है।
यहाँ पर मैं न्यू लेयर लेके कलर फिल कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपका कमर का बेल्ट आ जाएगा, जैसे पाँच इंच सात इंच जितने आपकी रिक्वायरमेंट हो। और ये आपका हो गया कली, जिसके अंदर फोर्टी का आपका कमर आएगा और आपका जो फ्लेयर है उसको आपको नापना पड़ेगा कि वो कितने इंचेस का है। जैसे हमने सर्कल रखा था एटी एट इंचेस का, तो यहाँ पर आप एटी एट कर दीजिए। जैसे यहाँ पर हमने लिख दिया एटी एट, तो यहाँ पर आएगा दो सौ छिहत्तर इंचेस का आपका फ्लेयर आएगा, यानी कि बाहर का नाप आएगा। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, two seventy six divided by thirty nine point thirty seven, तो इंचेस में आपको सात मीटर का यहाँ पर फ्लेयर आपको देखने को मिलेगा। अगर आप इसको कम करना चाहते हैं तो आप इजीली क्या कर सकते हैं, आपकी जो डिज़ाइन है उसके अंदर आप इतना जो पार्ट है उसको कट कर सकते हैं। ऐसे भी कई डिज़ाइनर काम करते हैं। इसको हम क्या कर देंगे, वापस सेंटर पॉइंट, यहाँ पर एक सेंटर पॉइंट रख दीजिएगा ताकि आपको पता चले। और ये जो पार्ट है, दोनों पार्ट, उसको हम डिलीट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो पार्ट है उसको डिलीट करके आप इसको यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं, तो आपका जो फ्लेयर है वो भी कम हो जाएगा, ठीक है। चलो बढ़िया है, ये हो गया आपका एक मेथड। अगर आपको दूसरी मेथड से बनाना है तो भी आप इजीली बना सकते हैं। तो समझ लीजिए हमने दूसरी मेथड से बना रहे हैं और दूसरा फर्मा है आपका थर्टी एट इंचेस का मुझे कमर चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं थर्टी एट इंचेस यहाँ पर ऊपर लिख दूंगा, हमें टोटल कमर चाहिए थर्टी एट इंचेस का। तो मेरा जो सर्कल रहेगा वो रहेगा बारह इंच परफेक्ट रहे रखेंगे तो भी चलेगा और थोड़ा बहुत उन्नीस बीस होगा तो भी चलेगा, लेकिन ध्यान रखिएगा कि ज़्यादा डिफ्रेंसिएशन ना हो पॉइंट के अंदर। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ कि अंदाजे से कोई भी पेज ले रहा हूँ, फिक्स हमने जो पिछली बार लिया था वैसे ही बारह इंच का यहाँ पर हम फिक्स सर्कल ले लेंगे। फिक्स सर्कल लेने के बाद उसको हम ट्रांसफॉर्म करके पेज के सेंटर के अंदर लेके आएंगे और जैसे पेज के सेंटर के अंदर आ गया, नया लेयर लेके उसको स्ट्रोक दे देंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका बारह इंच का सर्कल, जिसके अंदर से हमें अल्टर we करके मुझे फिफ्टी परसेंट पे रूरल गाइड रखनी है। तो यहाँ पर आप रूरल गाइड भी रख सकते हैं, जैसे मैंने रूरल गाइड रख दिया, ठीक है। अभी मुझे क्या करना है कि मुझे यहाँ से लेकर नीचे तक का नाप चाहिए। जैसे समझ लीजिए कि आ, मुझे हाइट रखनी है thirty five inch, thirty seven inch X Y Z. तो जो टोटल आपके पास पन्ना है या तो रोल है उसको पहले आप नाप लीजिए कि उसका नाप आपका कितना जा रहा है। तो पहले समझ लीजिए कि ये जो सर्कल है वहाँ पर आपका छः इंच जा रहा है, जहाँ पर सर्कल है ये अंदर का जो है वो वेस्टेज ही है। तो आपको पहले आधा नाप लेना है कि छः इंच हमारा इसमें से कट आउट हो रहा है। बाद में हमें टोटल जो पन्ना है वो समझ लीजिए फोर्टी थ्री इंचेस का है, तो फोर्टी थ्री इंच करके माइनस कर दीजिए छः इंच, तो आएगा थर्टी सेवन, ठीक है। तो थर्टी सेवन तक की आप हाइट रख सकते हैं। अगर आपके पास पन्ना फिफ्टी इंचेस का है तो आप फिफ्टी माइनस सिक्स इंच कर सकते हैं, तो आपका आ गया फोर्टी फोर।
तो ये जो 44 है वो आप आ, मतलब इतनी हाइट आप मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अभी हमारे पास है 43 रेगुलर जो रोल आता है वो मेरे पास है, तो 43 माइनस सिक्स, तो यहाँ पर हमारे पास 37 इंचेस की हाइट बच रही है और 45 इंचेस का मुझे हाइट चाहिए, तो हम 37 माइनस 45 मतलब इतना कपड़ा हमारे पास 8 इंच का कम पड़ रहा है, तो हम आठ, आठ इंच का हम बेल्ट भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पहले थर्टी सेवन इंचेस का मुझे हाइट इसमें मिलेगा, तो थर्टी सेवन प्लस सिक्स यानी कि फोर्टी थ्री, इसको करेंगे मल्टीप्लाई टू, ठीक है, एट्टी सिक्स इंचेस का। तो इसको मैं अभी एट्टी सिक्स इंचेस का कर रहा हूँ, वैसे भी आप बना सकते हैं। पहले आपको सेंटर में 12 इंच का वो रख देना है आ, सर्कल, जहाँ से आपका कमर का पार्ट बनेगा। बाद में आप क्या करेंगे, वापस से मार्की टूल के अंदर जाएंगे राउंड, और यहाँ पर आप फिक्स साइज़ के अंदर जाएंगे और 86 बाई 86 इंच कर देंगे, ठीक है। 43 का हमने दो गुना कर दिया ताकि हमें बीच में से सर्कल एकदम परफेक्ट मिल जाए, ठीक है। ये आपके पास दूसरा सर्कल आ गया, इसको मैं वापस से स्ट्रोक दे रहा हूँ 10 इंचेस का, तो आपके पास ये पूरा हो गया 10 इंचेस का, आ, मतलब पूरा कली। लेकिन हमारे पास जो आ, पन्ना है वो पन्ना इतना बड़ा नहीं है, समझ लीजिए हमारा इतना बड़ा रोल नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इसको बीच में से कट कर देंगे, ठीक है। तो बीच वाला जो है वो आपके पास पन्ने के अंदर आना चाहिए। इसके अंदर हाइट है अपने पास 43 इंच, तो हाइट जो है वो मेंटेन होनी ज़रूरी है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, पहले इसको आधा काट लेंगे, तो हमारे 43 के पन्ने के अंदर हो जाएगा। बाद में इसको कंट्रोल टी करके यहाँ पर रख देंगे, ठीक है। और इसका जो कैनवास साइज़ है उसको यहाँ से बढ़ा देंगे और यहाँ से इसको कम कर देंगे, तो आपकी ये ऐसे भी आप इसको बना सकते हैं। और इसका भी फ्लेयर अगर आपको ज़्यादा लग रहा है तो आप वापस यहाँ से जितना भी आपको कट आउट करना है वो यहाँ से कट आउट कर सकते हैं, ठीक है। वन, वन फोर्थ वाला भी ट्रिक है इसके अंदर, लेकिन वो ज़्यादा एडवांस में चला जाएगा और वीडियो भी थोड़ा ज़्यादा लंबा बन जाएगा, तो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर ज़रूर से वो आपको बताएंगे कि वन फोर्थ जो कली होती है वो कैसे बनाई जाती है, तो वो सारी चीज़ आपके साथ शेयर करेंगे। तो यहाँ पर अगर आप ग्रेडियंट देना चाहते हैं तो आपको सिंपली मैजिक वैंड टूल में जाना है, इसको सिलेक्शन करना है, ग्रेडियंट टूल में आना है और यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि आपके पास रेडियल ग्रेडियंट होना सिलेक्ट होना ज़रूरी है और यहाँ से सिंपल क्लिक करके उसको खींच दीजिए, तो आपके पास ये राउंड के अंदर ग्रेडियंट भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर टू टोन वाली डिज़ाइन आप बना सकते हैं। बाद में इसको कट करके आप इसको यहाँ से इतना कट कर दीजिए, control shift and J, perfect नाप लीजिएगा, कंट्रोल शिफ्ट एंड जे, इसको यहाँ पर रख दीजिए। तो वैसे भी आप इसका फर्मा बना सकते हैं, क्रॉप टूल से आप इसको क्रॉप कर सकते हैं।
ठीक है। और जितना भी आपका जो बेल्ट है वो यहाँ पर आप डाल सकते हैं। अगर आप वन फोर्थ वाला भी बनाना चाहते हैं तो वन फोर्थ वाला भी मैं आपको दिखाऊंगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर। वन फोर्थ के अंदर क्या होता है, ये जो कली होती है वो इतना कट हो जाती है यहाँ से। ये हम अंदाजे से अभी ले रहे हैं, लेकिन आप इसको परफेक्ट नाप के साथ भी ले सकते हैं। मैंने इसको सिलेक्शन किया, आ, इतना डिलीट कर दिया, अल्टर एस टी, यहाँ पर सेंटर पॉइंट है, हमने यहाँ पर सेंटर पे रख दिया और परफेक्ट लीजिएगा थोड़ा, और यहाँ से हॉरिजॉन्टल करना है, डिलीट कर देना है। तो आपका ये वन फोर्थ कली हो गया, इसको भी डिलीट कर दीजिए और वन फोर्थ आप इसे सेट कर सकते हैं। लेकिन वो आप कैसे करेंगे, परफेक्ट नाप के साथ करेंगे तो ही आपका वो परफेक्ट बैठेगा, ठीक है। और यहाँ पर आप साइड में कमर बेल्ट भी डाल सकते हैं। मर्की टूल से पहले बना लीजिए कितने इंच का चाहिए और कलर फिल कर दीजिए, बाद में इसको रोटेट करके यहाँ पर ऐसे रख सकते हैं आप, ठीक है। तो आपका ऐसे कमर बेल्ट भी हो जाएगा जिसको कट आउट करके बाद में बना सकते हैं, ठीक है। ये जस्ट मैंने आपको एग्जांपल दिया है, ये वन फोर्थ वाला कली बन, बनाने जाएंगे तो वीडियो थोड़ा लेंदी हो जाएगा, तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम ये चीज़ भी कवर अप करवा लेंगे। तो ये आपका वन फोर्थ कली हो गया, इसके अंदर आप फ्लेयर का नाप कम कर सकते हैं, आपका कपड़ा भी बचा सकते हैं और इजीली आपकी डिज़ाइन वगैरह कर सकते हैं। उसके लिए हम अलग से वीडियो बनाएंगे क्योंकि इसके अंदर और डिटेल में जाना पड़ेगा। कुछ नहीं है, बस उसके अंदर जो आपका कैलकुलेशन है उसको आप वन फोर्थ करके भी बना सकते हैं। तो नेक्स्ट टाइम से ये वीडियो हम ज़रूर से आपके लिए अपलोड करेंगे। और आज के वीडियो के अंदर I hope आपको जो दामन डिज़ाइन है वो, आपका जो कली डिज़ाइन है उसके अंदर फ्लेयर, कमर का नाप, हाइट वगैरह सेट करना और आपको राउंड चोली समझ में आ गया होगा। और भी अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ में कुछ एडवांस चीज़ के साथ में आएंगे। अगर आपको वीडियो के अंदर कुछ समझ में नहीं आया तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, आपके लिए अलग से एक ज़रूर से अच्छा सा वीडियो बना के देंगे। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए कुछ नया नया सीखते रहिए, क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद। Thank you so much.